नदी, तालाब, जील, वर्षा या जमीन का पानी इस सत हर किसी के लिए हैं। साथियों एक समय था जब गाउं में कुएं, पोखर, इनकी देखवाल सम मिलकर करते थे। अब ऐसा ही एक प्रयास तमिनाडू के तिरुवन्ना मलाई में हो रहा है। यहां स्थानिये लोगों ने अपने कुओं को समरक्षित करने के लिए अभियान चलाया हुआ है। यह लोग अपने इलाके में वर्षों से बंदपड़े सारवजनी कुओं को फिर से जिवीत कर रहे हैं। मद्दप्रदेश के अग्रोधा गाउं की बवीता राजपूत जिर्भी जो कर रही है उससे आप सभी को प्रेणा मिलेगी। बवीता जी का गाउं बुंदेलखन में हैं। उनके गाउं के पास कभी एक बहुत बड़ी जील थी जो सुख गई थी। उन्होंने गाउं की ही दूसरी महिलाओं को साथ लिया और जील तक पानी ले जाने के लिए एक नहर बना दी। इस नहर से बारिस का पानी सीधे जील में जाने लगा। अभी जिल पानी से भरी रहती है, साथियों पानी को लेकर हमें इसी तरह अपनी सामुही जिम्मेदारियों को समझना होगा, भारत के जादातर हिस्सों में मैज जुन में बारूष शुरू होती है, क्या हम अभी से अपने आसपास के जल सोत्नों के सफाई के लिए, वर्षा जल के संचेन के लिए सो दीन का कोई अभियान शुरू कर सकते हैं इसी सोच के साथ अब से कुछ दिन बाद जल शक्ति मंत्रा ले द्वारा भी जल शक्ति अभियान catch the rain भी शुरू किया जा रहा है इस अभियान का मुल मंत्रा है catch the rain where it falls, when it falls हम अभी से जुटेंगे हम पहले से जो rain water harvesting system है उन्हें दूरस करवा लेंगे गावों में, तालाव में पोखरों के सभाई करवा लेंगे जल स्रोतों तक जा रहे पानी के रास्ते के रुकावटे दूर कर लेंगे तो जादा से जादा वर्षा जल का संचयन कर पाएंगे